नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस class में आपको स्वर वर्ण का सबसे अंतिम जो वर्ण होता है उसके मात्रा को पढ़ना है, जिसको हम लोग अह बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अह। अगर आप हिंदी पढ़ना लिखना सीख रहे हैं ना, तो उसमें आपको यह बहुत जगह मिलेगा, यानी यह अपने जगह पे बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको पढ़ना ज़रूरी है। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम लोग इस class को शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दाएं साइड में देखिए नीचे सब्सक्राइब लिखा होगा, अगर आप नहीं किए होंगे तो लाल रंग से लिखा होगा, उसको दबा दीजिएगा तो वो काला हो जाएगा, यानी सब्सक्राइब हो जाएगा। अगर आप किए होंगे तो वो ऑलरेडी काला दिखता होगा, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं कि जो यह अ है, अह, इसका जो मात्रा होता है दो ठो, ये जो बाद वाला आप ये देख रहे हैं ना, यही इसका मात्रा होता है, यानी दो बिंदु होता है, एक के नीचे एक होता है, ठीक है। तो ये अह की मात्रा है, यानी जिस भी अक्षर के बाद यह लगा होगा उसके उच्चारण में अह का उच्चारण होगा, ठीक है। और एक चीज़ और समझने वाला है कि यह हमेशा अक्षर के बाद में लगता है, कभी भी यह अक्षर के पहले नहीं लगेगा, अक्षर के बाद में लगता है। कभी-कभी यह बीच में भी, शब्द में बीच में मिलता है, जैसे दुख लिखा होगा, ऐसे दु ख ऐसे लिखा होगा तो उसमें आपको मिलेगा, लेकिन ये भी क्या है, अक्षर के बाद ही लगा है, दू के बाद ही लगा है और इसका उच्चारण भी दू के बाद ही हो रहा है, ठीक है। ख के साथ इसका कोई लगाव नहीं है, तो इसीलिए मैं बताया हूँ कि हमेशा ये अक्षर के बाद लगता है। क्र म शह, क्रमशः, अह, देखिए इसको उच्चारण में अह, अह का उच्चारण होगा। क्रमशः आपको नहीं पढ़ना है, आपको पढ़ना है क्रमशः। कर्मणः, कर्मणः, देखिए ये ज़्यादातर संस्कृत भाषा में यूज होता है, लेकिन हिंदी में भी इसका यूज होता है, हिंदी में भी इसका ज़रूरत पड़ता है, इसलिए मैं इसको भी पढ़ा रहा हूँ। कलह, कलशः, गणः, गजः, गमः, गलः, धनः, चलः, इसको चल नहीं पढ़ना है, क्या पढ़ना है? चलः, चरतः, तः, अह, देखिए बाद में उच्चारण हो रहा है, अह, चटः, छात्रः, छह, जगह, जनः। देखिए दोस्तों, मैं चाहता हूँ ना कि जो भी चीज़ पढ़ना है कहीं से कुछ नहीं छोड़ें, जो भी पढ़ना है उसको मैं पढ़ाऊँ, ताकि आप शुद्ध रूप से, सही रूप से हिंदी पढ़ सकें और लिख सकें, लिखने में भी आपको आसानी हो। जनः, जगह, झटः, ठगः, तपः, थकः। देखिए दुशासन, ये लिखा है दुशासन, दुःशासन, दुशासन, दुःसाहस, दुःसाहस, दुह, देखिए दुह बोल के थोड़ा सा रुकना है, फिर साहस बोलना है, दुःसाहस, दुसाहस ऐसे नहीं बोलना है, दुःसाहस। दुख, दुख, दुःस्वप्न, दुःस्वप्न, दूतः, दूरः, धुनः, धूपः, धृतिः, निःशुल्क, निःशुल्क, निःशुल्क नहीं, निःशुल्क। निः मतलब होता है नहीं, शुल्क मतलब जो भी शुल्क कर लगता है, यानी बिना कर के उसको हम लोग बोलते हैं निःशुल्क। निःसहाय, निःसहाय, निःशब्द, निःशब्द, निःशेष, निःशेष, निःसंकोच, निःसंकोच, नमः, निस्वार्थ, निसंतान, प्रातः काल, प्रातः काल, जैसे कि हम बताए ना कि विसर्ग के बाद रुकना है, प्रातः काल ऐसे बोलना है, प्रातः काल, प्रातः काल नहीं, प्रातः काल। देखिए उच्चारण पे ध्यान दीजिए, अगर आपको कोई ऐसा लिखने के लिए बोल रहा है तो उसमें भी आपको ये मदद करेगा। पुनः, पूर्णावती, पूर्णाहुति, प्रातः, प्रायः, प्रणामः, फलतः, बालिकाः, बालः, बलमः, भूर्भुवः, भूर्भुवः, भवतः, भागः, मूलतः, मुख्यतः, मनोहरः, मित्रः, मातः, मिलापः, यज्ञः, युवकः। देखिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इसको स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि आपको लगता होगा कि ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट है। आप जब हिंदी पढ़िएगा तब पता लगेगा। रजतः, राजः, राजनः, राघवः, लाभः, लक्ष्मीः, लोकः, वानरः, वनः, विजयः, विशेषतः, वनः, वजः, मिलामः, शतशः, शुभाशयः, शंकरः, शक्तिः, शतशः, शुभेच्छा, छः, देखिए, शनैः, संभवतः, निसंकोच, सामान्यतः। और भी थोड़ा सा शब्द है दोस्तों, इसको भी पढ़ लीजिए। देखिए एक बार इसको पढ़े रहिएगा, देखे रहिएगा तो कभी भी आपके सामने आएगा। आप हिंदी जब सीख रहे हैं तो आपके सामने आएगा तो उसको आसानी से आप पढ़ सकते हैं। युवशः, सुशांतः, सायंकालः, शासकः, सड़कः, हलः, हस्तः, क्षत्रियः, क्षमाः, ज्ञानः, ज्ञातः, अध्यपतन, अंततः, अंशतः, अंतःकरण, अतः, ईश्वरः, स्वः, नृत्यः, दह शासन। ठीक है दोस्तों, धृतिः, कुतः, धृतिः, देखिए दो जगह एक ही शब्द रिपीट हो गया है, शंकर भी हो गया है। नमस्कारः, मातः, ईश्वरः, स्वतः ला, सामान्यतः। तो दोस्तों आज का class कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाल रंग से लिखा हुआ सब्सक्राइब को काला कर दीजिए, बड़ा ही मज़ा आता है काला करने में। और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। तो दोस्तों अब इसके बाद वाले हम लोग class में मिलते हैं। चलिए तो आज का class यहीं पे एंड करते हैं। जय हिंद।